Bend Studio द्वारा निर्मित days Gone एक action adventure zombie survival game है दोस्तों। आदत में ये एक थर्ड पर्सन शूटर है और Open world जॉनरा में निर्मित है। Bend Studio जो कि सोनी का फर्स्ट पार्टी डेवलपर है और इस गेम को as a triple A title market किया गया था, लेकिन क्रिटिक्स की मानो तो ये ट्रिपल ए नहीं बल्कि डबल ए टाइटल है, लेकिन क्रिटिक्स भी मिक्स्ड रिव्यू दिए इस गेम को। वैसे डबल ए टाइटल होने पर भी ये गेम ट्रिपल ए टाइटल जैसा बिजनेस किया क्योंकि it was a commercial success. 2019 में रिलीज हुआ इस गेम को बेस्ट सेलिंग गेम का खिताब भी मिला। Days Gone गेम की इंस्पिरेशन तीन गेम से ली गई है, World War Z, the Walking Dead and Sons of Archery. 2016 में जो ई थ्री इवेंट हुआ था वहां पहली बार इस गेम का टीजर दिखाई गई थी और लोगों में काफी उत्सुकता थी इस गेम को लेके। हालांकि ज़ॉम्बी गेम को लेके लोग बड़े ही खुश हो जाते हैं। तो 2019 में ये पहली बार रिलीज हुआ और पोस्ट एपोकलिप्टिक वर्ल्ड में बेस्ड ये गेम में ज़ॉम्बीज को एज अ फ्रीकर दर्शाया गया है। टॉक्सिक वायरस के आउटब्रेक के चलते ग्लोबल ह्यूमैनिटी फ्रीकर्स में तब्दील हो रही है और जैसा कि अमूमन ज़ॉम्बीज गेम पे होता है, डेकन जो इस गेम का मेन प्रोटागोनिस्ट है वो उसकी बीवी सारा और उसके दोस्त के साथ भागते हुए हेलीकॉप्टर तक पहुंचा। हालांकि हेलीकॉप्टर में सिर्फ दो ही सीट अवेलेबल था और डेकन के फ्रेंड बूजर काफी हद तक इंज्योर थे, तो डेकन ने डिसाइड किया कि भाई सारा तुम जाओ, मैं बूजर को लेके बाद में आता हूं। तो ये है गेम का पहला प्लॉट। इसके बाद सारा हेलीकॉप्टर में बैठ के रेफ्यूजी कैंप नेरो के नहीं निकल गए और उसके बाद दो साल बीत गया। फिर हम लोग देख रहे हैं कि डेकन और बूजर मर्सनरी के तौर पे काम कर रहे हैं पैसिफिक नॉर्थ वेस्ट में और सारा जो शायद मर चुकी है क्योंकि खबर सुनने में यह आया था कि कुछ महीनों पहले फ्रीकर्स यानी कि ज़ॉम्बीज ने बड़े तादाद में आक्रमण कर दिया था और रिफ्यूजी कैंप में, तो शायद सारा मर चुकी या तो फिर नहीं।
Who did this? Was it. Was it Rippers?
तो इसी बात को सोचते हुए और एक नया लाइफ के तलाश में डेकन और बूजर ने डिसाइड किया कि चलो आगे हम लोग नॉर्थ में रिफ्यूजी कैंप की तरफ बढ़ते हैं, अगर सारा मिल जाता तो बढ़िया है, अगर नहीं तो हम लोग एक नया लाइफ की तलाश में आगे बढ़ते हैं। तो ये है गेम का मेन स्टोरी प्लॉट। अब यहाँ से गेम स्टार्ट होती है। आप इस गेम में डेकन का कैरेक्टर जो है वो प्ले करते हो। बेसिकली वो एक प्रोटागोनिस्ट है, वो एक बाइकर है और स्मोकर भी है साथ ही साथ। दोस्तों इस गेम का मैप बहुत बड़ा है, हालांकि ये गेम का लेंथ है पैंतीस से लेकर चालीस घंटे में आप इसको खत्म कर सकते हो। वैसे अगर बात करें फास्ट ट्रैवल का तो ये गेम में है, तो ये एक बढ़िया बात है। दूसरी बात यह है कि आपको ट्रैवल करने के लिए दी जाती है अपना खुद का मोटरसाइकिल जो आप ज्यादा फ्रीक्वेंटली यूज करते हो। गेम का पहला एक दो घंटा शायद आपको बोरियत दे देगा क्योंकि गेम को खुलने में थोड़ा सा टाइम लगता है, गेम थोड़ा स्लो पेस्ड है for the first few hours, और जितना आप खेलते जाओगे उतना ही days Gone के साथ आप जुड़ते जाओगे, गेम प्ले और स्टोरी आपको बढ़िया सा लगने लगेगा। गेम की शुरुआत में जब आपके पास लिमिटेड रिसोर्स रहते हैं तो हालांकि बाकी Open world गेम्स की तरह आपको यहाँ पे भी अपनी स्किल और वेपन्स को बिल्डअप करने के लिए, ढंग से क्राफ्ट करने के लिए आपको स्क्रैप्स की खोज करनी होती है।
ऊपर से आपका खटारा मोटरसाइकिल जेट इंजन के माफिक तेल पी जाता है, तो वो एक अलग ही सिरदर्द है। आप एक चेन स्मोकर हो और उस हिसाब से आपकी स्टेमिना जो है बहुत ही डिप्लीट करता रहता है, घटता रहता है जब भी आप दौड़ते भागते हो या तो फिर किसी पार्कोर में हो। उस हिसाब से ज़ॉम्बीज या तो फिर फ्रीकर्स के रगों में मानो उसेन बोल्ट का डीएनए दौड़ रहा है। गेम में आपको बहुत सारे नए एनपीसीज मिलेंगे। एनपीसी का मतलब नॉन प्लेइंग कैरेक्टर्स, और उनसे आपको रूबरू होना पड़ेगा, उनके साथ आपको रिलेशनशिप बनानी पड़ेगी ताकि आगे जाके आपको गेम में मदद मिले। हर कैंप या सेफ हाउस में आपको बहुत सारे एनपीसीज मिलेंगे और यहाँ पे मार्केट भी होंगे जहाँ पे आप जितने भी सारे चीजों को आप कलेक्ट किए हो जंगल से उसको जाके ट्रेडिंग कर सको। वॉइस एक्टिंग की अगर बात करें तो सारे के सारे कैरेक्टर्स का बहुत ही सॉलिड एक्शन दी गई है। इतना बढ़िया वॉइस एक्टिंग हुआ है कि आपको हर एनपीसीज के चेहरे पे एक इमोशंस दिखेगा और आपको गेम के स्टोरी समझने में और भी आसानी होगी। कैरेक्टर्स आपको अनइंटरेस्टिंग लग सकता है शायद अपफ्रंट में, लेकिन वही गेम को खेलते हुए जब दो तीन घंटे बिता लोगे तो कहीं ना कहीं आप बहुत ही बेहतर फील करने लगोगे। डेज गॉन एक open world गेम एक्सपीरियंस है, इसीलिए आप अगर चाहो तो ज़ॉम्बीज को इग्नोर भी करते हुए चल सकते हो। वैसे बहुत सारे जगह ज़ॉम्बीज बहुत ही हडल में आते हैं, एक साथ आते हैं सौ के तादाद में, वैसे आपको तब इग्नोर करना ही पड़ेगा। इस गेम का स्टोरी लाइन बहुत ही शानदार है दोस्तों। इतना एंगेजिंग स्टोरी लाइन शायद मुझे लास्ट ऑफ अस में मिली थी। ज़ॉम्बीज गेम में ज़्यादातर क्षेत्रों में स्टोरी लाइन एक ही बराबर होता है, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे लेयर है जो आपको पसंद आएगा। इस गेम में आपको बहुत सारे कुछ एक्टिविटीज करने के लिए मिलेंगे। हर एक एनपीसीज के साथ जब आप मिलोगे वो आपको एक काम देंगे, वो काम जब आप करोगे तो ऐसे आप उनका ट्रस्ट और क्रेडिट जो है वो गेन कर सकते हो। हालांकि मैप में ऐसे बहुत सारे ऐसे कैंप्स हैं तो बहुत सारे एक्टिविटीज भी आपको करने के लिए मिलेंगे। जितना ज्यादा आप ट्रस्ट एक्वायर करोगे उतना ही जल्दी आप अपने अपग्रेड्स को करवा सकते हो। वैसे बहुत सारे कैंप्स है दोस्तों और हर कैंप्स में आपको डिफरेंट टाइप के वेपन्स और डिफरेंट टाइप के अपग्रेड्स करने के लिए मिलेंगे। तो आपको ये चॉइस करना पड़ेगा कि कौन सा कैंप के ऊपर आप फोकस करना चाहते हो। हालांकि you can always max them out at the end of the game. और जैसे कि मैंने कहा कि कैंप्स के लिए जितना जॉब आप करोगे, जितना काम आप करोगे, उतना ही बढ़िया तरीके का आप रिलेशन भी गेन कर सकते हो एनपीसी से। इसके अलावा भी और भी अलग अलग एक्टिविटीज आपको करने के लिए मिलेंगे, जैसे you can go and ambushing the camps, infestations and many more. हाँ, शायद आपको ये सब गेम में रिपीटेटिव लगे क्योंकि at the end of the day जो अवार्ड्स आपको मिलेगा वो अनोखा नहीं होगा। बहुत सारे क्राफ्टिंग करने के लिए आपको डिफरेंट लेवल पे जाना पड़ेगा। अगर आप प्रोग्रेस नहीं करोगे तो क्राफ्टिंग भी नहीं कर सकते। जितना आप खेलोगे उतना ही बेहतरीन तरीके से आप एक्सपीस को अर्न करोगे और अपने आप को लेवल अप भी कर सकोगे। कॉम्बैट की अगर बात करें तो आपको हेडशॉट करनी चाहिए क्योंकि हेडशॉट बहुत ही असरदार है इस पर्टिकुलर गेम पे, तो उसको इंप्लीमेंट जरूर करना। आपके बाइक को मैक्स आउट भी करना बहुत जरूरी है क्योंकि ये बाइक ही है जो हालांकि खटारा तो है आदत पे, लेकिन ये आपके बहुत ही काम में आएगा।
बाइक की कंट्रोल की अगर बात करें तो बहुत ही नाइस कंट्रोल है, स्वीट सा लगेगा आपको ऑन रोड पे और ऑफ रोड पे चलाने के लिए। बाकी थर्ड पर्सन शूटर गेम्स की तरह days Gone में भी आपको सिमिलर कंट्रोल्स मिलेंगे। कॉम्बैट सिस्टम की अगर बात करें तो बहुत ही डायनामिक है दोस्तों। वेपन्स भी आपको बहुत सारे मिलेंगे और बहुत सारे मिली वेपन्स आप क्राफ्ट भी कर सकते हो, जैसे कि smoke bombs, poison arrows and many more. Guns की अगर बात करें तो शूटिंग करना आपको एक अलग ही एक्सपीरियंस देगा। It will feel solid and satisfying और बहुत सारे वैरायटीज के गन भी आपको मिलेंगे, स्पेशली शॉर्ट गन से लोगों की धज्जियां उड़ाना आपको बहुत ही बेहतर लगेगा। आपके हेल्थ एंड स्टेमिना को अपग्रेड करने के साथ साथ आप चाहो तो अपने फोकस को भी अपग्रेड कर सकते हो। ऑब्वियसली आपको करना पड़ेगा अगर आप ढंग से एमिंग करना चाहते हो तो। एक साथ सैकड़ों ज़ॉम्बीज जब आपके पास चले आएंगे तो ऐसे में डेंजरस होगा आपके लिए कि उनके साथ फाइटिंग करना। आपको स्टेल्थ का और टैक्टिक्स का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ना तो कि सिर्फ उनसे जाकर लड़ना पड़ेगा, ऐसे में आप मर जाओगे। आप ट्रैप सेट कर सकते हो, आप उनको मिसलीड कर सकते हो, बहुत सारे चीजें आप कर सकते हो depending upon the given situation. वैसे गेम में आपको बहुत सारे भालूज भी मिलेंगे जो आदत में इन्फेक्टेड होंगे और उनसे आपको लड़ना पड़ेगा, तो तैयार रहना दोस्तों। हालांकि मैंने मेंशन किया है कि मैप बहुत ही बड़ा और वास्ट है, बहुत सारे कुछ करने के लिए मिलेंगे। फास्ट ट्रेवल आप ना ही करो तो अच्छा है, क्योंकि बाइक में जाओगे तो बहुत ही फ्रीक्वेंटली आपको कुछ ना कुछ एक्टिविटीज करने के लिए मिलेंगे, जो अगर आप कर लेते हो तो आप अपने एक्सपीज और लेवल को बहुत ही सही तरीके से और बहुत ही जल्दी गेन कर पाओगे। ग्राफिक्स की अगर बात करें दोस्तों तो ये आप समझ ही सकते हो कि ये गेम एक विजुअल ट्रीट है। स्पेशली अगर बात करें फ्रेम रेट्स का तो बहुत ही सॉलिड मुझे मिलता है PS5 में। वैसे अगर आप इसको पीसी में खेलोगे तो और भी सारे ग्राफिकल ऑप्शन आपके लिए खुल जाएंगे, तो you can go and tweak. वैसे PlayStation 4 पे ये गेम रिलीज हुई है, हालांकि मैं वेट तो कर ही रहा था PlayStation 5 में रिलीज हो जाए, लेकिन हालांकि अब तक नहीं हुआ, शायद जाके बाद में हो सकता है। लेकिन पीसी में ये गेम आप खेल सकते हो। Visually, this game is quite stunning and superior with higher detailed character and world building. Days Gone बहुत ही क्रिस्प है दोस्तों, बहुत ही स्विफ्ट सा एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या इस गेम का सीक्वल बनना चाहिए? हालांकि मुझे भी ये लगता है। वैसे days Gone की ये रिव्यू को आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो, बहुत ही अनोखा गेम है। If you haven't played it, please do play and I am sure this game is so refined that you will have some fun while playing and it will feel good. Ladies and gents, मेरा नाम था सिद्धार्थ, हैप्पी गेमिंग दोस्तों।